नमस्कार दोस्तों, देश में एक बहुत ही बड़ा मामला तूल पकड़ रहा है और ये मामला संबंधित है अग्निवीर से। अ, ajaykumar जी जो अग्निवीर भर्ती हुए थे, इनकी मृत्यु हुई थी एक लैंड ब्लास्ट के कारण और इनकी उम्र करीब 23 साल की थी। ये, अ, वीरगति को प्राप्त हुए हैं। पक्ष का और विपक्ष का अपने अपने तर्क है। विपक्ष बोल रहा है कि अग्निवीर की फैमिली को, अ, एज ए कॉम्पनसेशन कुछ नहीं मिला, लेकिन वहीं, अ, जो गवर्नमेंट पक्ष है उसने बोला है कि नहीं, इनको करीब करीब 1 करोड़ मिला है। तो आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि कितना अमाउंट अग्निवीर को मिल चुका है और टोटल कितना अमाउंट अग्निवीर की फैमिली को मिलना है। तो जो फैक्ट्स मैं आपको बताने वाला हूं ये इंडियन एक्सप्रेस के फैक्ट्स हैं और इन्होंने छापा है। इसके मेनली 7 कंपोनेंट्स हैं, यानी 7 ब्रेकअप्स हैं और इसका जो टोटल बनता है वो करीब 1 करोड़ पैंसठ लाख रुपए के आसपास बनता है और शायद थोड़ा सा ज्यादा ही बनता है। तो पहला कंपोनेंट है 48 लाख रुपए as insurance from union government, यानी कि 48 लाख रुपए एक इंश्योरेंस कंपनी से मिलेंगे जिसका कि प्रीमियम गवर्नमेंट यानी कि आर्मी भरती है। उसके बाद दूसरा है 50 lakh rupees insurance from financial institution under the MOU. देखो, आर्मी और एक, अ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है जिसके अंतर्गत एक इंश्योरेंस 50 लाख रुपए का और इनको मिलेगा। उसके बाद में 39,000 as an additional sum, 44 lakh rupees ex gratia ये इनको मिलेगा। And then army welfare fund से इनको करीब करीब 8 लाख रुपए मिलेंगे और इनकी जो बैलेंस जो ड्यूटी थी उसके भी इनको सैलरी मिलेगी जो करीब बनता है 13 लाख रुपए का। उसके बाद में सेवा निधि से इनको 2.3 लाख रुपीस मिलेंगे। तो अगर आप इनको टोटल करें तो ये करीब करीब 1 करोड़ 65 लाख बनता है। इसमें से जो गवर्नमेंट का कहना है वो है कि 98 लाख रुपीस ऑलरेडी इनको मिल चुके हैं और क्योंकि बीच में इलेक्शन थे तो इस कारण से जो बाकी का पैसा है वो अभी इनको मिलना बाकी है, जो जल्द ही इनको मिल जाएगा। तो अगर हम टोटल करें इसको तो 1.65 करोड़ इस अमाउंट को इस, अ, फैमिली को मिलेगा। अब मेरा क्वेश्चन आपसे है कि कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है, ये आप इसको डिसाइड करें। मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि पक्ष सही बोल रहा है या विपक्ष सही बोल रहा है, क्योंकि सही फैक्ट्स आने बहुत ही जरूरी है जनता के सामने। मेरा प्रयास है कि आपको फैक्ट्स दिखाए जाएं और ये फैक्ट्स ऑथेंटिक हैं जो कि इंडियन एक्सप्रेस के हवाले से हैं। तो कौन सही है और कौन गलत है, विपक्ष या पक्ष, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।